Welcome in Vimarsh learning. हम लोग मूल विधि की जो सीरीज चला रहे हैं उसमें एक आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग कवर करने जा रहे हैं, जो है नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के बारे में, कानूनों के बारे में। भारत में नेशनल सिक्योरिटी को लेकर, राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर बहुत से कानून बनाए गए और वो कानून जो है, ये देखो मैंने नाम लिखे हैं स्लाइड में। हालांकि इतने कानून पढ़ने नहीं पड़ते क्योंकि ये सब अभी अप्लाई नहीं होते, अभी लागू नहीं होते, लेकिन कुछ ऐसे लॉ हैं जो पहले कुछ टाइम के लिए चलाए गए, फिर बाद में बंद कर दिए गए, और कुछ अभी हैं जो अभी के टाइम पे लागू होते हैं। तो राष्ट्रीय सुरक्षा के से संबंधित ये कानून है। इनको पढ़ने से पहले एक चीज समझना जरूरी है कि जो नेशनल सिक्योरिटी है, राष्ट्रीय सुरक्षा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्योंकि देखो आप अगर अगर हम अपना संविधान पढ़ते हैं तो उसमें भी देखते हैं कि भारत की सोवरेंटी, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना, ये हमारा मौलिक कर्तव्य। जब फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़ते हैं उसमें भी देखते हैं कि भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करना हमारा मौलिक कर्तव्य एक है। तो राष्ट्रीय सुरक्षा एक बहुत इंपॉर्टेंट पहलू हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा हो जाता है। ये जितने भी कानून हैं ये सब राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हुए कानून हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा को बहुत चीजों से खतरा है। जैसे अपने आप सोचो कि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो ये मांग उठा दें कि भाई हम भारत में नहीं रहना चाहते, हम अलग होना चाहते हैं, ऐसे मांग उठती है। खालिस्तान आंदोलन भारत में शुरू हुआ, ठीक है, या तो आतंकवादी गतिविधियां होने लगती हैं, हाईजैकिंग हो जाता है, प्लेन हाईजैक कर लिया गया, ठीक है। तो ऐसी जो ये घटनाएं हैं जो भारत को अस्थिर करना चाहती हैं, इन घटनाओं पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए ये कानून बनाए जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनको राष्ट्रीय सुरक्षा के कानून कहते हैं। एक बार मैं बस नाम जल्दी जल्दी बता रहा हूं और फिर इनमें से दो तीन के बारे में हमें थोड़ा सा ब्रीफली चीजें समझनी है। जैसे पहला कानून है, देखो इसको आफ्सपा बोलते हैं, A F S P A, short में आफ्सपा बोलते हैं इसको, क्योंकि इसका नाम ही क्या है, armed force, A F S P A, AFSPA बोला जाता है, एक्ट अठारह सौ अट्ठावन वाला, armed force special power act, सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम, बहुत इंपॉर्टेंट, ये आज भी लागू होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट अधिनियम है, खूब पूछा जाता है। इवन इनके सबसे ज्यादा तो इसमें ये ईयर ही पूछे जाते हैं। दूसरा कानून देखो जो इंदिरा गांधी के टाइम पे लागू किया गया, जिसको बोलते थे maintenance of internal security act, MISA कहा जाता था इसको, एम I S A. जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी, राष्ट्रीय आपातकाल लगा था, तो बहुत से लोग इस मीसा कानून के अंदर जेलों में डाले गए थे। जितने भी नेता थे, विरोधी नेता थे, इसका आ, बहुत इस्तेमाल किया गया था और गलत इस्तेमाल बहुत जगह पे हुआ था, इसलिए इस कानून को हटा दिया गया। आज के टाइम पे ये कानून नहीं चलता है, ठीक है। जब जनता पार्टी की सरकार बनी, मोरारजी देसाई की सरकार, तो ये कानून को हटा दिया गया। इसके बाद देखो एक कानून है ये नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, उन्होंने जो नई सरकार बनी थी उसने ये कानून चलाया, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एनएसए, आज भी चलता है राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, ठीक है। इसके बाद भारत में देखो जब खालिस्तान आंदोलन शुरू हुआ, खालिस्तान पंजाब में, ठीक है, भिंडरावाले जो जरनैल सिंह भिंडरावाला था उसके समर्थक थे जो भारत से अलग होने की मांग करने लगे कि हमें खालिस्तान एक चाहिए, तब ये कानून बनाया गया टाडा। इसको टाडा बोला जाता था, T A D A, T A D A. TADA बहुत फेमस कानून है। एक तो संजय दत्त की वजह से और फेमस हो गया, संजय दत्त को टाडा के तहत सजा मिली थी उस टाइम हथियार वथियार रखने के लिए। तो टाडा भारत में पचासी से पंचानबे तक चला, फिर टाडा को भी हटा दिया गया। इनके ये शॉर्ट नाम बड़े इंपॉर्टेंट है याद रखने, आफस्पा, मीसा, एनएसए हो गया, टाडा। टाडा भी नहीं चलता अभी के टाइम पे, ठीक है। फिर पोटा बनाया गया जब 2001 में, पता है सबको, भारत में पार्लियामेंट पे हमला हुआ, संसद पर हमला हुआ, तब ये कानून बने, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, पोटा कानून बना, इसको पोटा कहते थे, पीओटीए, पीओटीए, पोटा कानून, ठीक है। और मुंबई हमले के बाद जब मुंबई हमले हुआ तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए बनाया गया, जो आज भी है। एनआईए सबसे बड़ी जांच एजेंसी है आतंकवादी मामलों में, ठीक है। 2008 में एनआईए कानून बनाया गया मुंबई हमलों के बाद में। मुंबई हमले बहुत फेमस थे, सबने सुने होंगे मुंबई हमले के बाद में, ठीक है। और उसके बाद में एक ये कानून जो आज के टाइम पे चलता है, क्योंकि देखो टाडा भी नहीं चलता, पोटा भी नहीं चलता, ठीक है, फिर कानून चलता, ये तो जांच वाला कानून हो गया एनआईए। तो सिर्फ जो एक कानून अभी के टाइम पे भारत में चलता है जो आतंकवादी गतिविधियों पर कंट्रोल स्थापित करने के लिए है, वो ये वाला है, यूएपीए इसको कहा जाता है, UAPA, unlawful activities prevention act. इसका नाम ही याद रखना है। ये 1967 में बना था, फिर बंद हो गया, फिर नहीं चलाया गया, फिर इसको 2004 में जब ये पोटा खत्म किया गया ना, ये वाला कानून 2002 वाला, 2002 से 4 तक चला, तब इसको फिर से लागू कर दिया गया, तब से यही चल रहा है। तो अभी के टाइम में अगर पूछा जाए भारत में एंटी टेरर लॉ कौन सा है, इसको एंटी टेरर लॉ भी कहा जाता है ना, आतंकवाद पर कंट्रोल करने का कानून, इसका नाम है यूएपीए। और ये बना कब था? 1967 में, और 2004 से इसको फिर से लागू कर दिया गया। तो पहले तो इनके नाम याद रखने हैं, और नाम बड़े आसान है, ऐसा नहीं टफ टफ है। आफ्सपा ये अभी भी लगता है, कुछ जगहों पर लगता है बस, क्योंकि सेना को ताकत दे दी जाती है इसलिए कुछ जगहों पर लगेगा, ठीक है। ये वाले कानून हैं जो मीसा, टाडा, पोटा, ये तीनों अभी के टाइम पे अप्लाई नहीं होते, ठीक है। ना ये अप्लाई होता है, ना ये अप्लाई है, ना ये अप्लाई होता है। बस हमको क्या करना है, इनके ईयर याद रखने हैं, क्योंकि इनके आज भी ईयर पूछे जाते हैं। और अभी के टाइम पे जो एंटी टेरर लॉ है हमारा, वो यूएपीए कहलाता है, ठीक है। तो इतनी तो बेसिक जानकारी है, और ये मैंने बता भी दिया कब कब ये बने हैं। जैसे आफ्सपा जो कानून बना था अठारह सौ अट्ठावन में, ये नागालैंड के में आतंकवादी गतिविधियां होने लगी थी आजादी के बाद, तब लगा था। और आफ्सपा को अलग से मुझे कुछ और नहीं बताना, बस यहाँ पर एक बात और बता देनी है बस मुझे आफ्सपा के बारे में, इस कानून के बारे में। जो ये कानून है armed force special power act eighteen nineteen fifty eight, year एक तो याद ही रखना है उन्नीस सौ अट्ठावन। इसमें बहुत काम की बात क्या है एक कि ये कानून, देखो ये हमें पता है कि भारत की जो सेनाएं हैं, सेनाओं का काम भारत की सुरक्षा, बाउंड्री, सीमा की सुरक्षा करना है। उनका काम भारत की कानून व्यवस्था को कंट्रोल नहीं करना। जो संविधान जिसने पढ़ा होगा उसको ये जानकारी होगी। पब्लिक ऑर्डर जो होता है, पब्लिक ऑर्डर बोलते हैं कानून व्यवस्था, कानून वो पुलिस के पास में होती है कानून व्यवस्था, वो एक राज्य सूची का विषय है। जब संविधान पढ़ते हैं राज्य सूची का विषय है और ये पुलिस कंट्रोल करती है। लेकिन अच्छा अब देखो कभी कभी क्या होता है कि पुलिस वो नियंत्रण नहीं कर पाती है, पुलिस कंट्रोल ही नहीं कर पा रही है, पुलिस की क्षमता से बाहर समस्याएं जा रही हैं, तब क्या किया जाए? अच्छा ये राज्य के कंट्रोल में कानून व्यवस्था आती है और मान लो राज्य नियंत्रण नहीं कर पा रहा है, अब क्या किया जाएगा? तो याद है हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल भी पढ़ते हैं, आर्टिकल 355, 355, अगर याद हो 355 हम पढ़ते हैं, उसमें लिखते हैं कि ये केंद्र का कर्तव्य है, ड्यूटी ऑफ सेंटर, कि वो राज्य को आंतरिक और बाह्य सुरक्षा उसकी सुनिश्चित कर सुनिश्चित करे। कि अगर किसी राज्य में बाहर से कोई ऐसी गतिविधियां हो रही हैं जिससे अस्थिरता आ सकती है या वहां की कानून व्यवस्था भंग हो सकती है, या उस राज्य के अंदर भी कुछ ऐसा हो रहा है कि राज्य नियंत्रित नहीं कर पा रहा है पुलिस से, तो 355 से वो दायित्व किसका हो जाएगा? केंद्र का कर्तव्य है कि वो काम करे, उसको संभाले। ऐसा नहीं है कि राज्य जो भी कुछ चल रहा है चलने दो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो आजादी के बाद में क्या है, तब नागालैंड बना नहीं था, आसाम का ही हिस्सा नागालैंड था, वहां पर नागा लोग जो है उन्होंने विद्रोह कर दिया। अब वहां पर आसाम सरकार ने प्रयास किए, नहीं चल पाया, कुछ नहीं चल पा रहा था। अब क्या किया जाए, कैसे भारत की सेना को लगाया जाए, तो ये कानून बनाया गया, armed force special power act. मतलब समझ गए होंगे कि भारत की सेना को ये कानून जहां जहां पर लगाया जाएगा वहां पर भारत की सेना को कानून व्यवस्था व्यवस्था या पब्लिक ऑर्डर, जो पब्लिक ऑर्डर है उसका काम जो है वो किसको दे दिया जाएगा, सेना को दिया जा सकता है। अब ये बहुत बड़ी चीज है कि सेना कंट्रोल करेगी, ठीक है। और भारत में अभी के टाइम पे कुछ राज्य हैं, जैसे असम है और नागालैंड है।
लैंड और आपका अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, और अगला हो गया मिजोरम, आ, नहीं मणिपुर, सॉरी मणिपुर। ये चार राज्य हैं जहां पर आफस्पा चलता है और पूरे राज्यों में नहीं, इनके कुछ कुछ जिलों में है, लेकिन हमें याद रखना है असम, नागालैंड, अरुणाचल और मणिपुर जो नॉर्थ ईस्ट के हैं। और इसको छोड़कर जे एंड के, जम्मू एंड कश्मीर, उसमें तो पूरे में आर्म्ड फोर्स, लेकिन उसके लिए अलग कानून बना दिया गया है, जम्मू कश्मीर का आफस्पा अलग बना दिया गया। तो ये वाला अट्ठावन का कानून इनमें चलता है जहां पर सेना को कानून व्यवस्था बनाने का अधिकार है। मतलब सेना क्या कर सकती है, घरों में सर्च कर सकती है, वरना सेना का काम थोड़ी ना है, तो पुलिस का काम है। सेना अरेस्ट भी करेगी, गिरफ्तार कर सकती है, ठीक है। और सेना को बहुत सारी छूट भी है, अगर कुछ आ, उनसे कोई ऐसी चीजें हो जाती है। इसका अच्छा, इस कानून का बड़ा विरोध होता है, वहां के स्थानीय लोग बहुत विरोध करते हैं कि सेना को इतनी ताकत दे रखी है कि हमारा जीवन परेशान रहता है। बहुत जगह विरोध होता है नॉर्थ ईस्ट में, कश्मीर में, पता ही है। लेकिन भारत सरकार इसको बना के रखती है क्योंकि भारत में अस्थिरता ना आ पाए, क्योंकि अगर आप इसको हटा दोगे तो वहां पर बहुत ज्यादा वायलेंस, हिंसा होने लगती है, गड़बड़ होने लगती है। तो आफस्पा ऐसा कानून है जो वहां के लोग कहते हैं कि ये गलत है, लेकिन भारत की सुरक्षा की दृष्टि से, राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से इसको लगाना पड़ता है, ठीक है। तो बस इस कानून के बारे में और कुछ भी नहीं है, ठीक है। मतलब बाकी चीजें हैं जो हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्कस करते हैं कहीं पर, लेकिन हाँ अभी जो हम कानून मूल विधि के कंटेक्स्ट से पढ़ रहे हैं तो उसमें और कुछ कुछ भी नहीं है। आ, आ, इसके अब एक एक नाम मुझे याद आया, इरोम शर्मिला का, उनको आयरन लेडी ऑफ मणिपुर कहते हैं। इरोम शर्मिला एक हैं जिन्होंने मणिपुर में 16 साल तक, 2000 से 2016 तक, 16 साल तक हंगर स्ट्राइक की, भूख हड़ताल, दुनिया की सबसे बड़ी भूख हड़ताल। उनको नाक के रास्ते ही कुछ जूस वूस पुलिस पिला डालती थी बस उनकी बॉडी में, आफस्पा को हटाने के लिए। लेकिन आफस्पा हटाओगे कैसे, जैसे हटाओ मैंने बताया वहां पर विद्रोह होने लगता है, हिंसा होने लगती है, तो मणिपुर से अभी भी नहीं हटा, ठीक है। तो ये इस कानून के बारे में बस इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए, पहला कानून। दूसरा देखो, ये कोई काम के कानून नहीं है, मीसा, MISA, मीसा कानून पता ही है, मैंने बताया जब भारत में आपातकाल लग, लगा, इमरजेंसी लगी है 1975 से 77 तक वाली इंदिरा गांधी, तब इस कानून का इस्तेमाल किया गया और लोगों को डेढ़ डेढ़ दो दो साल के लिए जेलों में डाल दिया गया, जो भी विरोधी लोग थे। बहुत लोगों का सबने सुना होगा इमरजेंसी के टाइम पे आ, मतलब नसबंदी, जबरदस्ती नसबंदी पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए करवाई गई, ठीक है, ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं, वेसेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी, ये करवाया गया। मतलब आ, इस कानून का बड़ा गलत इस्तेमाल किया गया, इसलिए जब बाद में मोरारजी देसाई की सरकार आई तो इस कानून को हटा दिया गया, maintenance of internal security act act.
एनएसए एक अभी भी संस्था है एनएसए, ठीक है, जो क्या करती है, में स्थापित एक विशेष कानून है नेशनल सिक्योरिटी एक्ट 1980, इसका अभी भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसके प्रावधानों को मैंने बताया यूएपीए में सभी को डाला गया, तो अभी जो मेनली भारत में इस्तेमाल किया जाता है वो ये कानून है अपना यूएपीए, जिसकी जिसके कुछ धाराओं को हम देखेंगे। टाडा मैंने बताया पंजाब में अलगाववादी के टाइम पे बनाया गया था, अब नहीं चलता। पोटा अमेरिका में जब 11 सितंबर 2001 को हमला हुआ उसके बाद बनाया गया, ठीक है, ये भी अभी भी नहीं चलता, हटा दिया गया। अभी हमारे पास बस ये क्या चलता है, यूएपीए जो है हमारा ये। तो इसके बारे में कुछ चीजें हम देख लेते हैं, इसके बारे में एनआईए जो जांच एजेंसी है वो, इन दो के बारे में हम लोग कुछ चीजें देख लेते हैं अलग से। तो पहला देखो है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। दो चार चीजें बस देखनी है, ऐसा नहीं होता कि ये कानून बहुत डिटेल में पूछे जाते हैं, आपको बस नाम और ईयर याद हो। मैंने बताया 80-90% आपको ये ईयर और ये कब बनाए गए हैं, किस वजह से बनाए गए हैं, ये पूछे जाते हैं। देखो ये मैं बता दिया कि भारत में जितनी भी आतंकवादी गतिविधियां हैं उन गतिविधियों को रोकने के लिए कानून बनाया गया, इसलिए इसको आतंकवाद आतंकवाद विरोधी कानून भी कहते हैं। एंटी टेरर लॉ भारत का कौन सा है, यूएपीए, जो 1967 में बना है, ठीक है। अच्छा, आ, ये धारा एक सेक्शन जो है इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा सेक्शंस तो इसके कम या ना के बराबर ही पूछे जाते हैं, लेकिन ये सेक्शन तो तब भी याद ही रखना है, ठीक है, जब यूएपीए को याद रखना कि ये यूएपीए में सेक्शन 15 जो है ये केंद्र सरकार को ये ताकत देता है कि किसी भी व्यक्ति को आतंकवादी डिक्लेयर कर सके, ठीक है। टेररिस्ट जो डिक्लेयर किया जाता है, घोषित किया जाता है, वो धारा 15 से केंद्र सरकार को ये पावर है यूएपीए से कि वो आतंकवादी जो भी भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता के विरुद्ध काम में लिप्त पाया जाएगा उसको सेक्शन 15 से केंद्र सरकार टेररिस्ट डिक्लेयर कर, कर देती है, ठीक है। और अभी जो दूसरी एजेंसी होगी एनआईए, अभी लिखा था कि 2008 में जो बनी ना मुंबई हमले के बाद में, उसको उसको ये अधिकार है कि वो इतनी भी जितनी भी आतंकवादी गतिविधियां हैं उनकी जांच करे। तो एक तरीके से देखो दोनों कानून मिक्स हैं, यूएपीए से सजा मिलेगी और एनआईए क्या करेगी, जांच करेगी। तो दो यही दो संस्थाएं भारत में आतंकवाद से लड़ाई का मेन प्रयास, मेन काम जो है इनके पास में है, एनआईए के पास, और, और यूएपीए तो कानून का नाम है। तो लिखो लिखा है एनआईए जो है उसका इंस्पेक्टर रैंक का कोई भी अधिकारी जो होगा वो क्या करेगा, जांच करेगा इन आतंकवादी गतिविधियों की। आ, इस देखो इसमें कुछ अधिकार जो है वो अधिकार बस लिखे हुए हैं कि क्या किया जा सकता है। जैसे अगर किसी कोई कोई लिप्त पाया गया तो उसकी नकदी या संपत्ति को जब्त करने का अधिकार है पूरा, ठीक है। जिस व्यक्ति को आतंकवादी के रूप में पहचान किया गया उसको भी अधिकार है कि वो गृह मंत्रालय में अपनी अपील कर सकता है और पंद्रह दिन के अंदर गृह मंत्रालय उसको स्पष्टीकरण देगा, ठीक है। पंद्रह दिन में गृह मंत्रालय स्पष्टीकरण देगा कि भाई कैसे उस पर कार्रवाई शुरू करनी है, चार्जशीट कैसे फाइल करनी है। व्यक्ति समीक्षा समिति के समक्ष, ठीक है, एक रिव्यू कमेटी भी बनाई जाएगी, केंद्र सरकार की मर्जी है कुछ कुछ टाइम के बाद में, जहां पर वो अपील कर सकता है अपने पक्ष रखने के लिए। एक चीज और समझना समझना देखो इन कानूनों का कभी कभार क्या होता है, बड़ा विरोध भी होता है कि भाई ऐसे कानून हैं यूएपीए जैसे, जिन जिसमें आप आ, जेलों में डाल देते हो और जल्दी सुनवाई भी नहीं होती है क्योंकि आतंकवाद वाला ठप्पा लग जाता है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, जैसे अगर आप संविधान पढ़ो अपना, तो आर्टिकल 22 है उसमें, 22 स्वतंत्रता के अधिकारों में, उसमें ये बोला गया है कि अगर कोई व्यक्ति कोई अपराध करना करने का शक है जिस व्यक्ति पर, शंका है, तो उसको प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जा, जा सकता है, बंदी बनाया जा सकता है, निवारण जो प्रतिरोध, निवारण प्रतिरोध बुक कहा जाता है, बंदी बनाया जा सकता है। और वो अधिकतम पीरियड है तीन महीने का, मतलब नब्बे दिन तक संविधान के अनुसार। लेकिन जो यूएपीए ये वाला कानून है, इसमें उस सीमा को बढ़ा दिया जाता है 180 दिन तक। इस कानून में 180 डे, मतलब डबल, जो संविधान ने स्वीकृति दी है आर्टिकल 22 में कि आप बहुत अधिकतम 90 दिन तक, तीन महीने तक, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि कितने दिनों तक बंदी बनाया जा सकता है, प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जा सकता है। जबकि यूएपीए के कानून में उस सीमा को से भी ऊपर 180, मतलब छह महीने तक बिना चार्जशीट के जेल में डाला जा सकता है। ठीक है, तो ये देखो, ये इतने स्ट्रिक्ट कानून है, इसलिए इनका विरोध भी होता है कि भाई आ, बहुत से लोग हैं जिन पे चार्ज प्रूफ नहीं हो पाता, सरकार ने लगा दिया, यूएपीए लगा दिया ना, तो सुप्रीम कोर्ट कहता रहता है कि भाई ये ऐसे कानून हैं जिनमें जिनमें बहुत जांच पड़ताल के बाद ही करना चाहिए इन कानूनों का इस्तेमाल। ठीक है, और कोई भी व्यक्ति है वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, ये तो हम पढ़ते ही हैं कि अपनी रिट फाइल कर सकता है, तो वो संविधान का अधिकार है, उसको उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय में अपनी रिट दायर कर सकता है कि उसके साथ में अन्याय हुआ। आ, इस यूएपीए कानून में देखो सात चैप्टर हैं जिसमें तीन और अनुसूचियां हैं, ठीक है, सेवन चैप्टर्स हैं अध्याय और तीन शेड्यूल्स हैं। धारा पंद्रह अभी मैं बता ही रहा था इसके बारे में कि इसमें जो भी अखंडता को धमकी, भारत की एकता अखंडता को खतरा कर रहा है, अपहरण करता है, देखो कितने सारी चीजें डाली गई हैं, बम, डायनामाइट, विस्फोटक, ज्वलनशील पदार्थों का, विदेशी देश में लोगों को किसी भी वर्ग में आतंक पैदा करने का, अपहरण करता है, ठीक है, इन सभी गत जो घटनाएं हैं इनको आतंकवादी कृत्य माना जाएगा, टेररिस्ट एक्टिविटीज माना गया। मतलब एक लंबी सूची बताई गई है कि क्या क्या चीजें जो हैं वो टेररिस्ट एक्ट में आएंगी।
जिनको हम आतंकवादी कृत्य मानेंगे और ऐसे लोगों को आतंकवादी टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकती है केंद्र सरकार, ठीक है। इसमें कुछ सजाएं हैं यूएपीए। यूएपीए में दो तीन, ये देखो सेक्शन 10, 13 और 16, ठीक है, इसमें अलग अलग सजाएं हैं कि देखो आ, अगर कोई व्यक्ति किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है, खाली मेंबर है, तो उसको दो साल तक की सजा, ठीक है। आ, और अगर कोई गत गैर कानूनी गतिविधि में वो लिप्त पाया गया तो उसको अधिकतम सात साल की सजा। देखो यहां पर क्या है, सिर्फ सदस्य बनने के लिए, मेंबर के लिए, कि किसी गैर कानूनी संगठन का सदस्य बनना भी अपराध है, ठीक है, भले ही आपने कोई कृत्य ना किया हो, कोई काम ना किया हो। अब देखो नॉर्मल कानून में ये चीज भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन यूएपीए में ये है कि अगर आपने किसी टेररिस्ट के, अगर सरकार ने किसी संगठन को आतंकवादी संगठन डिक्लेयर कर दिया तो उसका सदस्य होना ही एक अपराध है और दो साल तक की सजाई सजा है, ठीक है। और अगर गतिविधि किसी टेररिस्ट एक्ट में लिप्त पाए गए तो सेक्शन धारा तेरह क्या करी, सात साल तक की सजा, ठीक है। और कोई टेररिस्ट एक्ट है, आतंकवादी कृत्य है, ये तो गैर कानूनी गतिविधि है, कोई इलीगल एक्ट है बस, कोई आपने का आतंकवादी कृत्य नहीं किया है जो उसमें थे धारा पंद्रह में, तब जो है इसमें डेथ या आजीवन प्रतिबंध, लाइफ इंप्रिजनमेंट या डेथ पेनल्टी भी दी जा सकती है सेक्शन सिक्सटीन से, ठीक है। तो तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ मेंबर बनना दस साल दो साल तक की सजा, और सिर्फ और कोई क्रिमिनल ऑफेंस में कोई गैर कानूनी गतिविधि में लिप्त पाए गए छोटी मोटी तो सात साल तक की सजा, और अगर कोई टेररिस्ट एक्ट है जो सेक्शन पंद्रह में दिए हैं तब जो है लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद या मौत की सजा भी दी जा सकती है। ये यूएपीए है हमारा। इसके बाद आता है एनआईए। बस यही तीन एक्ट हमें याद रखने हैं, एक तो पहला वाला armed force special power act वो, और यूएपीए और एनआईए, बस जो आज के टाइम पे अप्लाई होते हैं। आसपास तो अलग अलग जगहों पर बस अप्लाई होता है, हर जगह होते नहीं। तो एनआईए क्या है, देखो जांच एजेंसी है, पता ही है कि भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा, संप्रभुता, अखंडता, इन सब चीजों से, सोवरेंटी, सिक्योरिटी, इंटीग्रिटी से जुड़े हुई जो भी चीजें हैं उन सब पे जांच करेगी एनआईए संस्था। एनआईए गृह मंत्रालय के अंदर आती है, होम मिनिस्ट्री के अंदर आती है, ठीक है। होम मिनिस्ट्री होती है सुरक्षा के लिए, तो जितनी भी ये सब एजेंसीज हैं, ये कानून है, ये सब होम मिनिस्ट्री के अंदर आते हैं, ठीक है। आ, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके पूरे भारत में इधर उधर आठ क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। और इसमें जो लोग जाते हैं वो आईपीएस और डिपुटेशन पे जाते हैं, मतलब आईपीएस, आईआरएस जो अधिकारी हैं वो उसका नेतृत्व करते हैं। बाकी की बड़ी कई एजेंसीज से इसमें लोग ले लिए जाते हैं, पुलिस से बुला लिए जाते हैं इसमें लोग ना, जो अच्छे ऑफिसर्स होते हैं उनको ले लिया जाता है एनआईए में, ठीक है। एनआईए अपनी एक मोस्ट वांटेड लिस्ट जारी करता है, ठीक है। मोस्ट वांटेड लिस्ट, जो भी ऐसे लोग हैं, जैसे जब हम जिस जैसे जानते हैं कि हाफिज सईद है, ये है, ये भारत के मोस्ट वांटेड हैं, तो ये सब काम किसका है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का, एनआईए का। एनआईए में 2019 में ये चीज ये काम की है, 2019 में इसमें बदलाव किया गया एनआईए कानून में, जब आ, दूसरी सरकार बनी, अमित शाह होम मिनिस्टर बने थे तब 19 में, आ, तब इसमें कुछ चीजें जोड़ दी गई। एनआईए पहले क्या है, आतंकवादी वाली चीजों को पे की जांच करती थी, ठीक है। फिर इसमें बहुत चीजें जोड़ दी गई, जैसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग, मानव तस्करी, अगर इंसानों को खरीदा बेचा जाता है, जाली करेंसी नोट इधर से उधर भेजे जाते हैं, ठीक है, हथियारों का, हथियारों की सेल इधर उधर से, जो गैर कानूनी हथियार हैं उनको, जो एक्सप्लोजिव हैं, जो विस्फोटक पदार्थ हैं उनका ये वो, यहाँ तक कि साइबर टेररिज्म, जो कंप्यूटर से डिजिटल अपराध होते हैं, उन सब की भी जांच करने का, अगर वो भारत की अखंडता, सुरक्षा, एकता से संबंधित हैं, तो इन सब तरीके के अपराधों की जांच करने का काम किसको दे दिया गया, एनआईए को दे दिया गया। साथ साथ में एनआईए को भारत से बाहर भी अगर कोई ऐसी गतिविधि हो रही है, ठीक है, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल बोलते हैं, भारत के बाहर अगर कोई भारत के नागरिक या भारत की सुरक्षा से संबंधित कोई कोई भी अपराध हुआ है तो उसकी भी जांच कौन करेगा, एनआईए करेगी। तो एनआईए भारत की सुरक्षा की जो सबसे प्राइम एजेंसी है, सबसे मुख्य एजेंसी है जो जांच करती है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संधियों और कानूनों के दायरे में ये सब जांच करेगी, अपराधों की जांच जो बाहर वाले हैं, भारतीय क्षेत्र के बाहर, ठीक है। केंद्र सरकार को देखो, एनआईए जब जांच करती है तो उसके लिए केंद्र सरकार को अलग से स्पेशल कोर्ट, ये सब देखो अधिकार याद रखना है, होम मिनिस्ट्री के अंदर आया तो केंद्र सरकार को ये अधिकार है कि वो अलग से न्यायालय स्थापित कर सकती है कि ऐसे लोगों को जल्दी से जल्दी सजा दी जाए ना। नॉर्मल कोर्ट प्रोसेस से जाएंगे तो टाइम लग जाएगा, इसलिए तो ये हमारा हो गया एनआईए। बस इसमें और चीजें कुछ है ही नहीं, हम लोगों को इतनी चीजें याद रखनी है इन कानूनों के बारे में। छोटा सा टॉपिक ये है, कुछ कानूनों के नाम याद रखने हैं। आफस्पा बहुत पूछा जाता है, पहला वाला जो कानून है डिफेंस वाला, और यूएपीए का नाम और एक आध चीजें उससे जुड़ी हुई, ठीक है। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक राष्ट्रीय सुरक्षा की एजेंसी या कानूनों से संबंधित कवर हो गया, ठीक है। Thank you. आप विमर्श के YouTube चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।